तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपकी इकोनॉमी के सिलेबस का मैं लेके आया हूं। उसने दिया है भारत में गरीबी निवारण व रोजगार सृजन कार्यक्रम, यानी गरीबी को दूर करने के लिए भारत में जो भी योजनाएं लागू हुई हैं आज तक, या अपने आप में एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन के लिए यानी रोजगार सृजन के लिए जो कार्यक्रम लागू हुए हैं उनके बारे में हमने पढ़ना है। और दूसरी बात, जैसे हमारा ये क्वेश्चन आता है तो डायरेक्ट किसी योजना के बारे में पूछता है, वो ये कब से लागू हुई, किस मतलब कहाँ से लागू हुई, इस टाइप का कुछ क्वेश्चन पूछता है वन लाइन के हिसाब से। तो पहली बात, जितनी योजनाओं की लिस्ट बताऊंगा उसको पढ़ लेना, और थोड़ा सा आपको टफ लग सकता है क्योंकि ईयर वगैरह होंगे। और एक काम करना, इस वीडियो के जो नोट्स हैं पहले रफली बनाना। रफली मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने रैंडम सेलेक्ट किए हैं, वो आगे पीछे हो सकते हैं। जब आप एक बार रफली इसको लिख लेंगे तो फेयर कॉपी में उसको एक सीरीज से लिखना है, यानी जो पहले शुरू हुआ उससे आगे को बढ़ते हुए लिखना, तो आपको लर्न करने में थोड़ा सा आसान रहेगा, ठीक है। उसके बाद अब जब हमारी इकोनॉमी और पॉलिटी और हिंदी का जो पोर्शन है कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपके लिए एनसीईआरटी के जीएस के वन लाइनर क्वेश्चन लेके आऊँगा, ताकि आपका एग्जाम में किसी भी तरीके से बेहोश होने का कोई ऑप्शन ही ना रहे, ठीक है। जब आप एनसीईआरटी कवर कर लोगे, लूसेंट वॉइस मैसेज के माध्यम से टेलीग्राम कवर करवा रहा हूँ, टॉपिक यहाँ से आपके अच्छे खासे लेवल के तैयार हो रहे हैं। अब कंप्यूटर है या और जो सेक्शन है उस पर भी मैं जल्दी से काम करूँगा, आपको अपनी मेहनत करते रहनी है, ठीक है। बहुत अच्छी प्लानिंग आपके साथ होगी। और आने वाले संडे हम लाइव क्विज में मिलेंगे चार बजे, जैसा आप सभी लोग जानते हैं। आपको चार बजे उत्तराखंड पूरा पढ़ना है। उत्तराखंड के मैं रैंडम क्वेश्चन करूंगा, जो नहीं आएगा उसको नोट कर लेना है, ठीक है। देखिए, जैसा कि मैंने ऊपर लिखा है, भारत में गरीबी निवारण एवं रोजगार सृजन कार्यक्रम, ठीक है। इसके बारे में हमने देखना है कि हम मेन मेन कौन कौन सी स्कीम लागू हुए, इंपॉर्टेंट करते रहना और मैं बताते रहूंगा कि कौन सा आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक। पहला लिख लीजिए आप, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, इंपॉर्टेंट करना है इसको, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, ठीक है, स्वरोजगार योजना। ये जो स्कीम थी ये शुरू हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को, यानी इसकी जो शुरुआत मानी जाती है, मतलब हुई थी, कब हुई थी, एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को। और ये क्यों शुरू हुआ था ये याद रखना कि नाम से ही लग रहा है स्वरोजगार, यानी अपना रोजगार। तो इसमें क्या करता था, सरकार ने एक टारगेट रखा था कि अधिकांश लोगों को जो तीन साल आने वाले तीन साल होंगे उस समय के, उससे गरीबी रेखा से ऊपर उनको लाया जा सके। उसके लिए एक स्कीम शुरू की थी, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। इसका नाम ही स्वरोजगार है, यानी सेल्फ अपने आप में क्या करना था, उनको रोजगार करना था। इसके लिए सरकार क्या करती थी, बैंकों के माध्यम से ऋण वगैरह प्रोवाइड कराना, लोन वगैरह दिलवाना, इस टाइप की काम करती थी। वो नहीं देखना है। ये जो स्कीम शुरू हुई थी इससे पहले छह अलग अलग स्कीम चल रही थी, उन छह स्कीमों को क्या कर दिया गया था, मर्ज कर दिया गया था। उसके बाद एक नई स्कीम आई, उसका नाम था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। इसको इंपोर्टेंट करना, तीन वर्ष में गरीबी रेखा से ऊपर इसमें लाने का लक्ष्य रखा था।
तीन वर्ष में जो मतलब इस, इसका लाभ लेंगे, ठीक है, उनके लिए था ये तीन वर्ष में गरीबी से ऊपर लाने का लक्ष्य। अब ये नहीं पूछेगा आपसे, लेकिन फिर भी मैं लिख दे रहा हूँ आपको, वो ना करना। गरीबी से ऊपर लाने का लक्ष्य रखा था, गरीबी से ऊपर कर दिया मैंने, यानी एक टारगेट था, ठीक है। और इसमें जो ये था स्वरोजगार जो योजना थी, ये छह योजनाओं को मर्ज करके बनाई थी। छह योजनाओं को मर्ज लिखो, छह योजनाओं को मिलाने के बाद लिख दो, या छह योजनाओं को मर्ज करने के बाद, जो भी लिखते हो आप, ठीक है, मर्ज करने के बाद ये योजना आई थी। तो हमने इतना ही देखना है कब से शुरू हुई थी। इस योजना को बाद में मनमोहन सरकार के समय में एक नया नाम दिया गया, एक नई स्कीम से उसको बोला गया राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, इसी से आया था वो, ठीक है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, लाइवलीहुड, ठीक है, आजीविका मिशन की शुरुआत की गई थी और ये हुई थी 2011 में। कब हुई थी? जून 2011 में इसकी क्या कर दी गई थी, शुरुआत कर दी गई थी जून 2011 में। इसी से आई थी वो स्वर्ण जयंती को ही अब क्या बोला जाता है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, यानी इसका नाम है एनआरएलएम, ठीक है। ये एनआरएलएम वगैरह लिख लेना ब्रैकेट में, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन। ये कब से शुरू हुआ पूछता है तो जून 2011 में। नेक्स्ट है आपने लिखना है प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। जो ग्रामीण इलाके होते हैं वहां पे जो सड़क बनाई जाती है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर वहां सड़क नहीं बनाएगा, इसलिए नहीं बनाएगा क्योंकि वहां टोल प्लाजा वगैरह लगाएगा नहीं, क्योंकि जब ट्रैफिक ही नहीं है वो पागल थोड़ा ना हो रहा, प्राइवेट सेक्टर का काम ही मुनाफा कमाना है, मैंने पहले ही बताया। तो जो ग्रामीण इलाके होते हैं वहाँ पे प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना चलती है। लिखो तो आपने गांव में भी देखना, पीएम ग्रामीण सड़क योजना, यानी इसको ऐसे ही बोलते हैं पीएमजीएसवाई, पूरा फुल फॉर्म भी लिख लेना आप, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। ये हुई थी 25 दिसंबर 2000 से शुरू, 25 दिसंबर सन 2000 से इसकी क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। ये भी आपने नोट करना है। नेक्स्ट लिखना आप खाद्य सुरक्षा योजना, ये मैंने आपको रिसेंटली पढ़ाया भी था इकोनॉमी में, ये भी इंपॉर्टेंट है, गरीब लोगों के लिए है, ठीक है, खाद्य सुरक्षा योजना। और ये जो एक्ट था, याद होगा आपको, खाद्य सुरक्षा योजना का जो एक्ट था कौन सा था, 2013 के एक्ट से बना था ये। ये मैंने आपको पहले कराया हुआ है। इसमें क्या होती है, सरकार चावल, गेहूं और मोटे अनाजों को सस्ते रेट पे प्रोवाइड कराती है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। चावल ये मैंने पहले कराया हुआ है, इसलिए मैं इसको डिटेल से नहीं बताऊंगा, पूरा एक टॉपिक था हमारा, गेहूं प्लस मोटे अनाज, मोटे अनाज ज्वार बाजरा वगैरह जो होता है ना, उसके लिए इसमें मतलब प्रावधान किए गए हैं। तो खाद्य सुरक्षा योजना की शुरुआत सन 2013 में अपने आप में इसी एक्ट से बनी थी। नेक्स्ट लिखना है आपको पीएम उज्ज्वला योजना, रसोई गैस इसमें प्रोवाइड कराती है गवर्नमेंट, पीएम प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना।
ये जो शुरू हुआ था ये अपने आप में कब से शुरू किया गया था? सन 2016 से, 1 मई 2016 से। इसमें गरीब परिवारों को क्या गवर्नमेंट रसोई गैस उपलब्ध कराती है, 1 मई 2016। सब केंद्र सरकार की योजनाएं हैं, ब्रैकेट में लिख दो रसोई गैस उपलब्ध कराना, रसोई गैस उपलब्ध कराना, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको ज़्यादा डिटेल से पढ़ने हैं नहीं, कोई लिखना थोड़ा है इनके बारे में, तो डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना रसोई गैस। अब देखिए इसके बाद जो नेक्स्ट आपका आता है वो आता है वाल्मीकि अंबेडकर योजना, जो कि शहरी आवास के लिए था। जो शहरी क्षेत्र में जो मलिन बस्तियां वगैरह हैं उनको हटाकर वहां पे उनके लिए एक आ, मतलब प्रॉपर आवास उपलब्ध कराने के लिए वाल्मीकि अंबेडकर योजना लिखो दिसंबर 2001 में। क्या लिखोगे? वाल्मीकि अंबेडकर योजना, वाल्मीकि अंबेडकर योजना। इसकी जो शुरुआत हुई थी ये हुई थी सन 2001 में, और दिसंबर 2001 में शहरी आवासन के लिए इसको शुरुआत शुरुआत किया गया था। दिसंबर 2001, ब्रैकेट में लिख दो शहरी आवास हेतु, यानी शहरी क्षेत्रों में जो मलिन बस्ती है उनको प्रॉपर आवास प्रोवाइड कराने के लिए सरकार ने वाल्मीकि अंबेडकर योजना की शुरुआत की थी। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला इंपॉर्टेंट है, खाद्य सुरक्षा इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन इंपॉर्टेंट है, स्वर्ण ग्राम जयंती योजना वाला इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लिखना है आपको राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, ठीक है, ऊपर इरेज कर रहा हूं मैं, इसको हटा दिया मैंने। नेक्स्ट आपको क्या लिखना है, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, पूरा लिखो राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम कार्यक्रम, ठीक है। ये जो स्कीम थी ये दो तीन स्कीम इसके अंदर हैं, और इसकी जो शुरुआत हुई थी ये अपने आप में हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को। इसके अंदर तीन स्कीम अलग अलग हैं। एक वृद्धा पेंशन योजना आती है इसके अंदर, ये तीन स्कीमों को लेकर बनी है। एक का नाम है वृद्धा पेंशन योजना, यानी वृद्धावस्था में पेंशन देने से वृद्धा पेंशन योजना, इसी का पार्ट है, ठीक है। दूसरा जो इसके अंदर आता है वो आता है राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना। क्या लिखोगे? राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना, राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना। और इसके अंदर जो थर्ड आता है वो आता है अपने आप में क्या, राष्ट्रीय प्रसव लाभ योजना। क्या लिखोगे? राष्ट्रीय प्रसव लाभ योजना, राष्ट्रीय प्रसव लाभ योजना, यानी इन तीन स्कीम से क्या बनी है अपने आप पर राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम। तो ये सामाजिक रूप से सहायता करनी है तो सोशली क्या करना है, परिवारों को लाभ पहुंचाना है, प्रसव पीड़ितों को लाभ या प्रसव जिसका है या वृद्धों को पेंशन देने से संबंधित है। और इस योजना को अब मर्ज कर दिया गया है अन्नपूर्णा योजना में। अभी अन्नपूर्णा आएगा, ठीक है, इसके ब्रैकेट में लिखो अन्नपूर्णा योजना, यानी अभी इसके अंदर शामिल होगी, अभी इसके बाद बताता हूँ, ठीक है। ये इसके अंदर आ गई है वृद्धा पेंशन योजना को अन्नपूर्णा योजना के अंदर भी डाल दिया गया है। अगला लिखना है आपको प्रधानमंत्री रोजगार योजना, क्या लिखोगे, प्रधानमंत्री रोजगार योजना, जबकि ये वाला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पहले बता रहा हूँ जो इंपॉर्टेंट होंगे। प्रधानमंत्री जो रोजगार योजना थी इसकी शुरुआत हुई थी मतलब 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे से इसकी शुरुआत की गई थी। और इसी के बाद एक प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम है जो कि 2008 से शुरुआत हुई थी, इसकी हुई थी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे। और इसी के साथ प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम आता अगला, वो लिख लीजिए प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम होगा तो आपका एक क्वेश्चन यहीं से इस चैप्टर से मतलब इस टॉपिक से आ जाएगा। इसकी शुरुआत की गई है सन 2008 से, ठीक है, कब से, 2008 से 15 अगस्त 2008। ये दोनों उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये तीनों उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें आपको इंपॉर्टेंट लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बताऊंगा, इसमें लिखने की ज़रूरत नहीं है और ऐसा भी नहीं कि इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं, पढ़ के जाना है। नेक्स्ट आता है आपका, वो दोनों इंपॉर्टेंट है, एक अन्नपूर्णा योजना लिखो, एक अंत्योदय अन्न योजना लिखो। ये पहले मैंने आपको करा रखे हैं गरीबी निवारण कार्यक्रम के अंदर, ठीक है, मतलब जो मैंने खाद्य सुरक्षा पढ़ाई थी। अन्नपूर्णा योजना लिखना आपको, जो अभी ऊपर आया था यही वाला, ठीक है, अन्नपूर्णा योजना। इसकी जो शुरुआत हुई थी ये सन 2000 ईस्वी में इसकी शुरुआत हुई थी, 1 अप्रैल 2000 को। और इसमें क्या गवर्नमेंट क्या करती है, एक राशन उपलब्ध कराती है किन लोगों को, जैसे जो लोग वृद्धा पेंशन योजना के लिए एलिजिबल हैं लेकिन उनको उनको पेंशन नहीं मिल रही है, यानी पैंसठ वर्ष से ऊपर के वृद्धों को जो एलिजिबल तो हैं पेंशन के लिए लेकिन अगर उनको पेंशन नहीं मिल पा रही है तो उनको अन्नपूर्णा योजना के तहत खाद्य सुरक्षा दी जाती है। तो ब्रैकेट में लिखो पैंसठ वर्ष प्लस के वृद्धों के लिए, आपने खुद लिखना है पैंसठ प्लस उम्र के वृद्धों के लिए जो पेंशन के लिए, वृद्धा पेंशन के लिए एलिजिबल हैं, पात्र हैं, लेकिन उन्हें वो नहीं मिल पा रही, उनके लिए यह है अन्नपूर्णा योजना। तो आपसे क्वेश्चन सीधे ही पूछता है अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत कब से हुई थी, ठीक है। इसी के तहत अगला आता है अंत्योदय योजना, ये भी इंपॉर्टेंट करना। अंत्योदय, अंत्योदय का क्या होता है, जो गरीबों में भी गरीब होता है, मैंने पहले भी आपको समझाया था अंत्योदय योजना, खाद्य सुरक्षा वाला टॉपिक पढ़ लेना, उसके अंदर ये सब बता रखे हैं। इसकी शुरुआत हुई थी दिसंबर 2000 में, कहीं कहीं 2001 भी लिखा होगा, एक शुरुआत थी, एक घोषणा थी, दिसंबर 2000 ही आता है वैसे पेपर में। तो अंत्योदय योजना की शुरुआत दिसंबर 2000 में हुई थी, ठीक है।
अब जो नेक्स्ट आएगा वो मोस्ट इंपोर्टेंट करना, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना, जिसको मनरेगा नरेगा वगैरह आप कहते हैं, वो अपने आप में क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो लिखो महात्मा गांधी रोजगार गारंटी अधिनियम, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी एक्ट यानी अधिनियम, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये एक्ट कब का है, सन 2005 का ये एक्ट है, यानी इस एक्ट का इसका नाम ही महात्मा गांधी रोजगार गारंटी अधिनियम है। इसको एक्ट को 2005 का बोला जाता है। ये क्या है, अपने आप में एक प्रकार का कानूनी व्यवस्था है रोजगार देने की, बाकी अन्य तो खाली घोषणाएं होती हैं। ये क्या है, कानूनी व्यवस्था किस चीज़ की, रोजगार की, रोजगार की क्या है, कानूनी व्यवस्था है। अन्य योजनाओं में देखना खाली अनाउंसमेंट होता है, कानूनी कोई प्रावधान नहीं है। इसमें सरकार क्या करती है, एक प्रकार का 100 दिनों का गारंटी, रोजगार की गारंटी देती है। एक वर्ष के अंदर आपको ग्रामीण क्षेत्रों में जो भी है एक परिवार से एक वयस्क सदस्य को जो एलिजिबल मतलब जो करना चाहता है, नॉन स्किल्ड है, लेबर है, उसको एक सौ दिनों का रोजगार देती है। तो इसमें लिखो दूसरा पॉइंट, 100 दिनों का रोजगार, 100 दिनों का प्रति परिवार एक व्यक्ति रोजगार, प्रति सिर्फ एक को मिलेगा, एक परिवार से दो दो चार चार नहीं लगते हैं, प्रति परिवार एक व्यक्ति को रोजगार, व्यक्ति को रोजगार देने की ये योजना है। इसको थोड़ा डिटेल से पढ़ना ही पड़ता है। मनरेगा योजना की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 2 फरवरी सन 2006 से, और ये 200 जिलों में इसको स्टार्ट किया गया था, 200 जिलों में, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछता है। जबकि इसको संपूर्ण देश में जो लागू किया गया था वो किया गया था 2008 से, यानी पूरी कंट्री में इसको जो लागू किया गया था 1 अप्रैल 2008 से संपूर्ण देश में लागू हुआ था। 1 अप्रैल 2008 से संपूर्ण देश में लागू हुआ, संपूर्ण देश में इसको लागू किया। साथ ही साथ इसके अंदर क्या प्रावधान है, 15 दिनों के अंदर आपको रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा अप्लाई करने के बाद, नहीं करोगे तो बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। 15 दिनों के भीतर रोजगार की बात कही गई है इसमें, ठीक है। ये जो स्कीम शुरू हुई थी ये आंध्र प्रदेश के अनंतपुर गांव से शुरू हुई थी, अनंतपुर गांव से शुरू, गांव से शुरू। पहले इसका नाम क्या होता था, नरेगा होता था, यानी राष्ट्रीय ग्राम रोजगार गारंटी अधिनियम। बाद में दो, दो अक्टूबर 2009 से इसको मनरेगा यानी महात्मा गांधी के नाम से जाना जाने लगा, ठीक है। तो लिखो 2 अक्टूबर सन 2009 से इसको क्या कहा गया, मनरेगा।
यानी महात्मा गांधी के नाम से जाने लगा, ठीक है, मनरेगा। इससे पहले क्या था ये, यहाँ जब बना था ये स्टार्टिंग में ये नरेगा नाम से जाना जाता था, नरेगा, ठीक है। तो ये पूरा आपको इसके बारे में फैक्ट पता होने चाहिए, ठीक है। अगला जो तो दो तीन मैं कराऊंगा वो मोस्ट इंपोर्टेंट वो भी है, ये भी क्या है अपने आप में मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगली कुछ स्कीम, इसको जल्दी से स्क्रीन नोट स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला मैं जो कराता हूं उनको भी मोस्ट इंपोर्टेंट आप लोगों को करना होगा। देखिए अगला जो आपको मैं बताऊंगा वो है ट्राइसेम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पुराने टाइम पे बहुत पेपरों में आया करता था ये, ठीक है, अब तो आएगा भी, हो सकता है कि आ जाए। नेक्स्ट लिखिए आपको ट्राइसेम, क्या लिखोगे, ट्राइसेम, ट्राइसेम, ठीक है। ये अपने आप में ग्रामीण युवाओं को ट्रेनिंग देने से संबंधित है, यानी ग्रामीण इलाके में जो युवा होते हैं उनको अपने स्वरोजगार के लिए क्या देता है, इसमें ट्रेनिंग देता है। तो इसका जो ट्राइसेम है इसका लक्ष्य क्या है अपने आप में, जो ग्रामीण इलाके हैं ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रशिक्षण देना है। और इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 1979 में, ठीक है, 1979 में शुरू हुआ था। और इसमें लिखो ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रशिक्षण, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार का प्रशिक्षण हेतु, इनको ऐसे ही लिखना है, ये इस टाइप के नाम याद रखना, ठीक है, हेतु प्रशिक्षण, एक तो आपको ये याद रखना है। इसके साथ जो नेक्स्ट आता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है और उसका नाम है समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम। क्या लिखोगे, समन्वित इंटीग्रेटेड ग्रामीण विकास कार्यक्रम, ग्रामीण विकास कार्यक्रम, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको बोला जाता है इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम, यानी I R D P. ऐसे ही याद रखना, ये ट्राइसेम I R D P. इसकी जो शुरुआत हुई थी वो 1980 में हुई थी, सेकेंड ऑफ अक्टूबर, ठीक है। तो ये कब से शुरू हुआ था, 2 अक्टूबर 1980 को आईआरडीपी की क्या की गई थी, शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट इसी के तहत वो भी इंपॉर्टेंट है, ग्रामीण अवस्थापन विकास कोष की स्थापना की गई थी ग्रामीण इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने के लिए। ग्रामीण अवस्थापन यानी इंफ्रास्ट्रक्चर, विकास यानी डेवलपमेंट, कोष मतलब फंड, यानी rural infrastructure development fund I R I D F, ठीक है। ये ये जो शुरुआत हुई थी इसकी शुरुआत की थी 1995-96 में, उन्नीस सौ पचानवे छियानवे में ये शुरुआत हुआ था। जो ग्रामीण इलाके का जो अपने आप में इंफ्रास्ट्रक्चर है, चाहे सड़क है, पुलिया है, जल स्रोत है, उनके लिए फंडिंग करता है। और इसको जो फंड देगा, इसके लिए जो पैसे की व्यवस्था करेगा वो करेगा नाबार्ड, ठीक है। नाबार्ड क्या है, ग्रामीण विकास को समर्पित एक बैंक है। तो लिख, नीचे लिखो नाबार्ड ब्रैकेट में, ये कब बना था, 1982, मोस्ट इंपोर्टेंट, द्वारा वित्तीयन किया जाता है इसको, द्वारा वित्त व्यवस्था किसकी, इस वाले की, ठीक है, वित्त व्यवस्था इसकी की जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है ग्रामीण अवस्थापन विकास कोष भी, ठीक है, नाबार्ड द्वारा। इसके बाद आता है आपका अटल खाद्यान्न योजना, ये सब के सब इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट लिखना है आपको अटल खाद्यान्न योजना, ठीक है। देखिए अटल खाद्यान्न योजना लिख लीजिए, हेडिंग खाद्यान्न योजना लिख लीजिए। देखिए ये तो आपका उत्तराखंड का है तो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है अटल खाद्यान्न योजना उत्तराखंड का है और ये शुरुआत हुई थी इसकी 2011 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है उत्तराखंड के हिसाब से। अटल खाद्यान्न योजना की शुरुआत 2011 में हुई थी। इसमें क्या प्रावधान किया गया था, जो एपीएल परिवार है उनको 10-10 केजी गेहूं और चावल दिया गया था सस्ते दरों पे, एक चार रुपया केजी, छः रुपया केजी, वो सब नहीं आएगा पेपर में। अटल खाद्यान्न योजना की शुरुआत 2011 से हुई थी। इसमें एपीएल परिवारों को 10-10 केजी गेहूँ और चावल दिया जाता था चार रुपया केजी और छः रुपये केजी के हिसाब से। नेक्स्ट आपको लिखना है सांसद आदर्श ग्राम योजना। ये सब नई योजनाएं हैं। सांसद आदर्श ग्राम, इसमें क्या करते थे सांसद वगैरह कुछ गांवों को गोद लेते। जब बीजेपी की नई नई सरकार बनी थी 2014 के आसपास, वहां से इन लोगों ने इसको शुरू का शुरुआत की थी। इसकी शुरुआत हुई थी 11 अक्टूबर सन 2014 से, 2014 से, ठीक है। ये भी इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला आता है अटल पेंशन योजना। ये आपका करंट इश्यू के अंदर जो कुछ सालों पहले शुरुआत हुई थी वहाँ के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और ये इंपॉर्टेंट है। अटल पेंशन योजना, इसकी जो शुरुआत हुई थी सन 2015 में हुई थी। इसमें क्या है, जो वर्ग है, आयु वर्ग 18 से 40 साल के लोग आते हैं, 18 टू 40 वर्ष वाले जो होते हैं वो एलिजिबल होते हैं इसमें, ठीक है, ये अप्लाई कर सकते हैं। और जब ये 60 साल के हो जाएंगे, आफ्टर 60 ईयर, ठीक है, यानी जब ये 60 साल के हो जाएंगे इनको क्या मिलेगी, पेंशन मिलेगी लगभग 5000 तक। इसको क्या दिया जाता है, पेंशन मिलती है। और ये अपना प्रीमियम देंगे, कुछ पैसा जमा वगैरह करेंगे, उसके बाद जब वो 60 साल के प्लस हो जाएंगे उन लोगों को 5000 तक की क्या मिलेगी, पेंशन मिलेगी। तो अटल पेंशन योजना कब से शुरू हुई थी, कौन से वर्ग को एक टारगेट करता है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट हेडिंग डालिए, आगे आता है। देखो वैसे यहाँ पे तो इसकी जगह नहीं बनती है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, अब कहीं ना कहीं तो बताना था तो मुझे यहीं पे मिला, मैं यहीं पे बता देता हूँ आपको। बंधुआ मजदूरी रोक एक्ट 1976, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बंधुआ मजदूरी पर रोक अधिनियम, यानी बंधुआ मजदूरी रोक एक्ट, ठीक है, मजदूरी रोक अधिनियम, रोक एक्ट लिख दिया मैंने, आप अधिनियम लिख लीजिए जो भी लिखते हो। 1976 का है, जबकि ये प्रभावी माना गया बैक डेट से। जैसे आज कोई कानून बनाते हैं ना, कभी-कभी कोई चीज़ें क्या होती है बैक डेट से लागू होती है, ये माना गया प्रभावी 1975 से। सपोज अगर कोई कानून आज बन रहा है, उससे हम ये कहते हैं पिछले दो वर्षों से इसको माना जाएगा, जो जो उसमें हुआ होगा तो उसको प्रभावी माना गया 1975 से। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। 25 अक्टूबर 1975 से लिख दो, इसमें डेट भी लिख दो कब से माना गया, 25 अक्टूबर यहाँ से ये प्रभावी हुआ था बंधुआ मजदूरी रोक अधिनियम। तो वैसे यहाँ पे ये रोजगार कार्यक्रम है, गरीबी निवारण नहीं है, फिर भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट आपका देखने को मिलता है। अगला लिखना है आपको प्रधानमंत्री जन धन योजना, प्रधानमंत्री जन धन योजना PMJDY, प्रधानमंत्री जन धन योजना, इसकी शुरुआत हुई थी, ये भी इंपॉर्टेंट है, 28 अगस्त सन 2014 से, और जबकि इसकी घोषणा हुई थी उसी साल 15 को, ठीक है, यानी 15 अगस्त को इसकी क्या की गई थी, घोषणा की गई थी। ऐसे लिख लीजिए 15 अगस्त घोषणा। ये जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है, इसमें क्या होता है, बैंक में खाता खुलवाया जाता है। तो फाइनली जब खाता खुलेगा आपके बैंक में, जब खाता खुलेगा, सरकार सब्सिडी दे या आपकी जो बैंक तक पहुंच हो, ओवरऑल फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए ये चीज़ें होती हैं। वित्तीय समावेशन इससे होता है, वित्तीय जो प्रक्रिया है उसमें अधिकतम लोगों को शामिल किया जा सके उसके लिए, ठीक है। वित्तीय समावेशन लिख लीजिए इसमें, फाइनेंशियल इंक्लूजन, वित्तीय समावेशन हेतु इसको शुरुआत की गई थी प्रधानमंत्री जनधन योजना। अगला आता है आपका प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ये आपका इसके अंदर इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जो इंपॉर्टेंट मतलब हाल फिलहाल की मोदी सरकार की कुछ योजनाएं पूछता है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, बीमा योजना, ठीक है। जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है इसकी शुरुआत हुई थी 1 जून सन 2015 से, डेट भी याद रखनी है आपको इसकी, ठीक है, 1 जून सन 2015 से इसकी शुरुआत हुई थी। और इसमें जो एज ग्रुप आता है, यानी कौन इसके अंदर आएगा, वो आएगा आपका 18 से 70 वर्ष तक के लोग इसके अंदर एलिजिबल हैं, यानी पात्र हैं इस योजना का लाभ उठाने में। और इसमें क्या होता है, आपको सालाना 12 रुपये प्रीमियम देना होता है, 12 रुपये का सालाना प्रीमियम, यानी सालाना इतना आप जमा करोगे तो आपका कभी कोई दुर्घटना होती है या कहीं पे भी होता है उसमें आपका बीमा किया जाता है। 12 रुपये का सालाना प्रीमियम लिख दीजिए इसको, कितने का प्रीमियम होता है भी पूछा जाता है, और कौन सा एज ग्रुप इसके अंदर आएगा ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला लिखना है जवाहर रोजगार योजना, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका, जवाहर रोजगार, नाम से ही लग रहा हो रोजगार। इसकी शुरुआत भारत सरकार द्वारा की गई थी अपने आप में 1 अप्रैल सन 1989 से इसकी शुरुआत की गई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहीं पर एक इससे जस्ट पहले मैं आपको पहले बताना भूल गया था, वहां पे आप लोग लिख लीजिए ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी योजना, वो भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। ग्रामीण भूमिहीन ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी अधिनियम भी कह सकते, अधिनियम तो नहीं था, यानी ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम हो, ठीक है, ग्रामीण रूरल भूमिहीन लैंडलेस, ठीक है, भूमिहीन ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम, भूमिहीन रोजगार, ये भी इंपॉर्टेंट है, गारंटी कार्यक्रम, कार्यक्रम, ठीक है। इसकी देखो या तो शुरुआत पूछ सकता है या पूछ सकता है कभी कभी कि कौन से एक रोजगार गारंटी कार्यक्रम के अंदर आते हैं नहीं आते हैं। 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी से इसकी शुरुआत हुई थी, 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी से। और ये जो अपने आप में ग्रामीण भूमि यानी अपने आप में रूरल लैंडलेस, ठीक है, आर एल ई जी पी, इसको ऐसे लिखो, rural landless employment guarantee programme, ठीक है, इसको आपने इस प्रकार से लिखना है। अगला आता है आपका स्वावलंबन योजना। ये क्या था, महिलाओं के लिए एक योजना शुरू की गई थी बहुत पहले, उसका नाम था स्वावलंबन योजना। स्वावलंबन योजना, स्वावलंबन योजना की जो शुरुआत हुई थी वो अपने आप में कब हुई थी, 1982-83 में, महिलाओं को प्रशिक्षण और कौशल के लिए था ये, 1982-83, 1982 और 83 के आसपास महिला कौशल हेतु, महिला प्रशिक्षण व कौशल, महिलाओं को ट्रेनिंग देनी थी और उनका स्किल डेवलप करना था हेतु इसकी शुरुआत की गई थी स्वावलंबन योजना की, ठीक है। अगला जो आपका आता है वो आता है अपना असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ था, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट करना। एक संगठित क्षेत्र होता है, एक असंगठित होता है। तो असंगठित, ये मैंने आपको पहले एक बार बताया भी था कि असंगठित क्षेत्र किसको कहते हैं, असंगठित, असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम, असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम, सुरक्षा एक्ट, ये जो शुरुआत हुई थी इसकी कब हुई थी, सन 2008 में इसकी क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। इसको आप लोगों ने ध्यान रखना ही रखना है, ठीक है। असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम की शुरुआत हुई थी 2008 में और इसको भी आप लोगों ने इंपॉर्टेंट करना है। नेक्स्ट आपका आता है भारत निर्माण योजना, वो मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, भारत निर्माण योजना, ये सब कांग्रेस सरकार की योजना है। अभी एक फैक्ट बताता हूँ आपको मैं, ठीक है। मैं, मैं मतलब मैंने क्या, आप लोगों ने भी बहुत बार नोट किया होगा, एक चीज ध्यान से देना, पहले आप भारत निर्माण योजना लिख लो, ये हुई थी 2005 से, और ये था किस चीज के लिए, ग्रामीण अवस्थापन के लिए, यानी ग्रामीण इलाके में इंफ्रास्ट्रक्चर, रूरल एरिया में इस इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं अवस्थापन को। देखिए मैंने क्या चीज नोट की, आपने भी नोट किया होगा, होता क्या है, जिसकी सरकारें सत्ता में होती हैं, जिस पार्टी की, चाहे केंद्रीय स्तर पे हो या राज्य स्तर पे, उनसे संबंधित योजनाएं ज़्यादा पूछी जाती हैं एग्जाम में। ये बहुत बार आप लोग नोट करना। तो जो कांग्रेस के समय की योजनाएं हैं इसमें आपको कम देखने को मिलेगी, बस बहुत इंपॉर्टेंट वाली मिलेगी जिसका सबने समर्थन किया था। जैसे आपका खाद्य सुरक्षा पूछ सकता है, मनरेगा पूछ सकता है, अब इंदिरा आवास, राजीव आवास, इस टाइप के क्वेश्चनों के चांसेस कम रहते हैं पूछने के।
अटल वाले ज़्यादा रहेंगे वर्तमान सरकार के हिसाब से, ठीक है। तो ये चीज़ आप नोट करना, और जो पुरानी योजनाएं हैं उनको ज़्यादा फोकस न करते हुए कुछ मैं बताऊंगा जो किसी के नाम पे नहीं है, जो अभी भी चल रहे हैं वहाँ से जो आते हैं, इस प्रकार का रहता है। भारत निर्माण योजना बहुत इंपॉर्टेंट है 2005 से, ग्रामीण अवस्थापन यानी जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए। अब इसके अंदर क्या क्या पॉइंट आता है वो ध्यान रखना। देखो ग्रामीण स्थापन में मतलब एक विद्युत के लिए काम करता है, यानी ग्रामीण इलाके में लाइट के, यानी ग्रामीण विद्युतीकरण के लिए काम करेगा। इसके अलावा ग्रामीण इलाकों में सड़क के लिए है, ये कौन कौन से पॉइंट आते हैं ये ध्यान रखना, ठीक है। ग्रामीण इलाकों में पेयजल हेतु है, यानी ग्रामीण विद्युतीकरण, ग्रामीण सड़क, ग्रामीण पेयजल। इसके अलावा जो दूर संचार, सिंचाई और निर्धन आवास के लिए है उसके लिए चलता है, ठीक है। दूर संचार, दूर संचार, टेलीफोन वगैरह। इसके अलावा क्या हो सकता है, सिंचाई और ग्रामीण आवास, ग्रामीण निर्धन आवास लिख दो, निर्धन हेतु आवास। ये भारत निर्माण का लक्ष्य है। तो ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, ठीक है। वो स्थापन जो बेसिक बुनियादी चीजें जिसको कहते हैं, ये इसी के लिए भारत निर्माण योजना की शुरुआत की गई थी। अगला लिखना आपको प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, पीएम ग्रामोदय दय योजना। इसकी जो शुरुआत हुई थी ये हुई थी सन 2000, सन 2002, मतलब 2000 2001 में इसकी शुरुआत हुई थी। इसको भी आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है। सन 2000 2001 में इसकी शुरुआत की थी। अगला कुछ शिक्षा से संबंधित आपको योजनाएं बताऊंगा। अब आप ये मत कहना सर ये रोजगार और गरीबी निवारण कैसे हुए। देखिए होता क्या है, कुछ स्कीम अपने आप में एजुकेशन से होती हैं, जो जब आप शिक्षित होंगे तो आपको रोजगार मिलेगा अधिकांश लोगों को, ये इसके अंदर विचारधारा है। तो पहला लिखिए सर्व शिक्षा अभियान, ठीक है। आप लोग जब छोटे होंगे तो आपने एक एडवर्टीजमेंट देखा होगा अटल बिहारी वाजपेयी जी का, बहुत आता था स्कूल चले हम वाला, याद होगा ना, सर्व शिक्षा अभियान का ही था, उसी का एडवर्टीजमेंट था वो। इसकी शुरुआत हुई है सन 2001 से, और इसके अंदर जो आता है छः से चौदह वर्ष के बच्चे आते हैं, छह से चौदह वर्ष तक के इसके अंदर क्या आएंगे, बच्चे आएंगे, टारगेट जो ग्रुप होगा। दूसरा लिखो साक्षर भारत मिशन सन 2009 में, साक्षर भारत मिशन, इसकी जो शुरुआत हुई थी सन 2009 में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है आपको लिखना है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, जो कि प्राथमिक शिक्षा से था, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, ब्लैक बोर्ड इसकी शुरुआत हुई थी सन 1987 से, और ये था प्राथमिक शिक्षा से, यानी प्राइमरी जो एजुकेशन होती है, ब्रैकेट में लिख लीजिए प्राथमिक शिक्षा हेतु, ठीक है। और अंतिम जो शिक्षा से संबंधित है वो आता है, मतलब ये तो हो ही हो गया, ये तो शिक्षा से संबंधित है तो हो गया। एक स्वास्थ्य से संबंधित स्कीम है मोस्ट इंपोर्टेंट, उसको बोलते हैं एनआरएचएम, यानी राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, सुना होगा इसको, मोस्ट इंपोर्टेंट करना, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन।
राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन अभी भी चल रहा है क्योंकि एन आर एच एम यानी नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, इसकी जो शुरुआत हुई थी वो कब से हुई थी? सन 2005 से। और इसको आप लोगों ने इम्पोर्टेंट करना ही करना है। 12 अप्रैल 2005 से इसकी शुरुआत हुई थी, इसको आप लोग ध्यान देना, ठीक है। 12 अप्रैल भी लिख दीजिए इसको, 12 अप्रैल। अब जो आता है शिक्षा से संबंधित वो आता है मध्यान्ह भोजन योजना, मिड डे मील योजना जिसको कहते हैं। और मिड डे मील के अंदर आप लोगों ने एक चीज़ नोट की होगी, जो ग्रामीण इलाके या शहरी इलाके जहाँ भी है, जो सरकारी वगैरह स्कूल होते हैं, वहाँ बच्चों को भोजन की व्यवस्था कराई जाती है, वही मिड डे मील योजना है, ठीक है। मध्यान्ह भोजन योजना लिखो, मध्यान्ह भोजन योजना या मिड डे मील योजना, इसकी शुरुआत हुई थी कब? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे से। मध्यान्ह भोजन भोजन योजना की शुरुआत 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से। नेक्स्ट लिखना है आपको सामुदायिक विकास कार्यक्रम, लास्ट क्लास में भी बताया था मैंने जब मैं पंचायती पढ़ा रहा था, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। सामुदायिक विकास कार्यक्रम, डेट ही आती है इसकी, इसकी शुरुआत हुई थी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन से। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी, ठीक है। अगला जो आता है आपका राष्ट्रीय ग्रामीण मतलब नेशनल रूरल डेवलपमेंट संस्थान, यानी ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पे है, यानी जो इंस्टीट्यूट है तो वो हैदराबाद में है। इसको मोस्ट से मोस्ट इंपोर्टेंट करना, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान ये कहाँ स्थित है ये पूछता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है अपने आप में हैदराबाद में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान किस जगह पे है? हैदराबाद में पेपर पूछा जाता है। अब आता है आपका समेकित बाल विकास योजनाएं, कुछ ही बची हैं पांच छह, ठीक है। समेकित बाल विकास योजनाएं, समेकित इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट विकास सेवाएं, ठीक है, सर्विसेज या जो भी आता है पेपर में, इसकी शुरुआत हुई थी 1975 में, आपको ये भी याद रखना। और इसी के साथ एक अन्य चीज़ हुई थी न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, यानी मिनिमम नीड से संबंधित है न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, सेम ईयर है कार्यक्रम, ये भी कब से शुरू हुआ था, हुआ था 1975 में, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। अब देखिए चार या पांच बची हैं, एक लिखो आम आदमी बीमा योजना सन 2007 से शुरुआत हुई थी उसकी, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, क्योंकि बीमा की अलग अलग पॉलिसी आ गई हैं। और एक इंदिरा आवास योजना लिखना है, एक राजीव आवास लिखना है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी लिखो एक आम आदमी आवास योजना, आम आदमी बीमा योजना, ये शुरू हुई थी 2007 से। अगला लिखो इंदिरा आवास योजना, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं, मैंने पहले बताया क्यों, ठीक है। इंदिरा आवास एग्जाम की दृष्टि से वैसे तो इंपॉर्टेंट है ये योजना, ये हुई थी 1985-86 में। और राजीव आवास योजना 2011, ये शहरी आवासन के लिए था, योजना ये हुई थी सन 2011 में, ये शहरी क्षेत्रों के लिए था, ठीक है, राजीव आवास वाला शहरी क्षेत्रों के लिए। अब देखिए दो चीज बता रहा हूँ, वो फैक्ट क्या पता मुझे व्यक्तिगत तौर पे लग रहा है वो आ सकता है। सबसे पहले एक विचार दिया गया था एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा। उन्होंने ये कहा था अगर आप ग्रामीण क्षेत्रों का विकास चाहते हैं, वहाँ से पलायन को रोकना चाहते हैं, ग्रामीण इलाकों को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आप एक काम कीजिए, पूरा का कॉन्सेप्ट दिया था उन्होंने, यानी ऐसी सुविधाएं ग्रामीण क्षेत्रों को उपलब्ध कराना जो शहरी क्षेत्रों में पाई जाती है। तो उसका सबसे पहले विचार किसने दिया पूछता है, एपीजे अब्दुल कलाम ने। फिर बाद में 2003 में प्रधानमंत्री शायद उस टाइम अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, उन्होंने उसका अनाउंसमेंट भी किया था। तो हमें सिर्फ ये देखना है पूरा की जो मतलब वो था, क्या कहते हैं, अपने आप में एक प्रकार की घोषणा हो, किसके द्वारा सबसे पहले उसका विचार दिया गया था, वो अपने आप में दिया गया था एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा, ठीक है। तो लिखो पूरा का विचार सर्वप्रथम किसने दिया, पूरा का विचार सबसे पहले किसने दिया, तो वो एपीजे अब्दुल कलाम आएगा, ठीक है। पूरा सबसे पहले विचार किसने दिया, कलाम साहब द्वारा। पूरा लिख लेना आप एपीजे अब्दुल कलाम। और ये पूरा है क्या अपने आप में, यानी इसका फुल फॉर्म आप खुद लिख लीजिए, providing urban amenities in rural area, यानी providing urban amenities in rural area, यानी ग्रामीण इलाकों में शहरी क्षेत्रों की सुविधाएं उपलब्ध कराना। प्रोवाइडिंग अर्बन फैसिलिटीज या एमिनिटीज इन रूरल एरिया जो भी कहते हो, यानी आप, मैं इसको हिंदी में लिख देता हूँ, ग्रामीण क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में शहरी सुविधाएं उपलब्ध कराना, सिंपल सी बात, शहरी सुविधा उपलब्ध कराना कराना ये क्या था, पूरा था, यानी providing urban amenities in rural areas, ग्रामीण क्षेत्र में शहरी सुविधा उपलब्ध कराना। कलाम ने 2003 में पीएम ने घोषणा की इसकी बात, ठीक है, पीएम ने घोषणा कर दी थी, लेकिन खाली विचार आता आपका, ईयर वगैरह नहीं पूछेगा इससे। अब लास्ट के दो फैक्टर पूछते हैं, एक होता है 15 सूत्री कार्यक्रम, एक होता है 20 सूत्री कार्यक्रम। लिखो 15, जैसे 15 सूत्री कार्यक्रम 20 सूत्री कार्यक्रम का मतलब क्या होता है ये देखना है हमने। 15 सूत्री कार्यक्रम होता है अल्पसंख्यक वर्ग के लिए, जो माइनॉरिटीज हैं, ये होता है अल्पसंख्यक हेतु, ठीक है, संख्यक हेतु। और जो 20 सूत्री होता है वो होता है गरीबी निवारण हेतु। 20 सूत्री कार्यक्रम गरीबी निवारण लिखते हैं इसको, गरीबी को मिटाने के लिए। ये हुआ था 1975 में, इसकी घोषणा की गई थी गरीबी निवारण वाले की, ठीक है, 20 सूत्री कार्यक्रम की 1975 में घोषणा की गई थी। ये था आपका एक महत्वपूर्ण टॉपिक आपका रोजगार सृजन व अपने आप में गरीबी से संबंधित।
जितना भी है थोड़ा फैक्ट है, ईयर है, क्या कर सकते हैं बताओ। इतना अगर आप लोगों ने काम कर लिया तो मान के चलिए इकोनॉमी में जो योजना वाला पोर्शन है गलत नहीं होना चाहिए, बस सिर्फ करंट की योजनाओं को छोड़ के। अगर करंट अफेयर से वो क्वेश्चन उठाता है 2016 की, 17 की, 18 की, 19 की, 20 की, 21 की, तो वो अलग बात है। हाँ, वो जो प्रमुख योजनाएं हैं आपके एग्जाम से पहले पहले भारत सरकार की महत्वपूर्ण योजनाओं का एक वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा, आप उसको तैयार कर लेना। उम्मीद है आपका ये सेशन समझ तो क्या, क्योंकि फैक्ट है, रटने वाली चीज़ है, आपके रटने में आसान होगा, ये मैं मान के चलता हूँ। फिर मिलता हूँ अगले सेशन में, ध्यान रखिए, thank you.